पेसरमनिय दर्ष्यनम् मन्दहा सरुचिराननाम् भुजम् पूझितं सुरनरोत्त मेरमुदा धर्मनन्दनमहं विचिन्तये ओ मवतारिने स्री स्वामिनारायनाय नमो नमहं श्री सहजानन्दाय नीलकंठाय चनमो नमहं स्री गुरु चरण कमले भ्यो नमो नमहं बोलो स्री स्वामिनारयन भगवान नीजे स्रे हरे कृष्ण महराज नीजे स्रे घनस्याम महराज नीजे मंदिरमा प्रगट बिराजमान प्युडा स्री घनस्याम महराज दिविरुपे आपनी साथे सदा रहे लाएवा प्राण प्यारा पुज्य गुरु जी पुज्य निर्गुण स्वामी द्यान स्वामी मुकुंद भगत आप सर्वे भगतोने जहे स्री स्वामिनारयन स्री हरी चरित्रा मृत सागर्नी कथा चाली रही छे पूर साथ तरंग अग्यार्मू भगवान स्री हरी भूज नगरमा बिराजमान छे भूजना भगतो एनो भावने प्रेम जोई भगवान स्री हरी दिवालीनो उत्सवत्या करवा नक्की कर्यों छे सुन्दरजी भाईनी रसोई छे महराजनो एटलू अधभूत यमने पूजन करू छे चंदननी अर्चा करी पुस्पनी माला पहरावी अत्ती सोहामनी ए महराजनी मूर्ती एन रदैमा धारी महराजने जमाड्या हवे महराज संतो ने पंगतमा पिरस्वा आएवा छे संतो जमवा बेठा छे महराज आग्रह करीने पिरसे छे भूजनगर ना अनेक लोको कोई सुन्दरजी भाईना आमंत्रण थी कोई सुन्दरजी भाईना आग्रह थी कोई सुन्दरजी भाईनी मोटब जोईने कोई कुतुहल थी घणी रिते मानसो आएवा छे संतो जारे जमवा बेठा ए नगरना मानसो संतो ना दर्शन करे छे एक पात्रमा पिरिसायू छे संतो ए बदू मिष्टान पक्वान भक्ष्य भोज्य लेहिय चोश्य चार प्रकारना जे मिष्टान पक्वान छे एकज पात्रमा लिधा छे भेगा कर्या छे एमा ज़ड प्रोक्षण कर्यू छे ज़ड छाटियू छे नाख्यू छे अने संतो जमवा लाग्या छे संतो नी आवी जमवा नी रीत जोईने नगर ना मानसो ने एटलो मोटो गूण आयो छे केवी सरस्मजानी वात आवे छे जुहां हरी के धाम बीन मुक्तन एहा हरी के धाम बीन मुक्तन एहा हरी के धाम बीन मुक्तन एहा हरे के घम बिन मुक नई हाँ सब जन कहत भएते हाँ चवद लोक में संतन एसा चवद लोक में संतन एसा रसके स्वादय लेवतन लेसा रसके स्वाद यहले बतन लेशा रसके स्वाद यहले बतन लेशा हरे के धाम बीन मुक्त न केहा हरे के धाम बीन मुक्त न एहा नगरना मानसो वातो करे छे महराज आतला बदा पक्वान पिरिशे छे एक पात्रमा नाखी सर्वे भेडा करी पाणी छाटी अने जमनारा आवा संत अमे जोया न थी रसके स्वाद यह लेवतन लेशा रस एटले मिस्टान पक्वान एनो स्वाद एमा द्रंच मात्रपन जने आकरशन न थी आवा साधू तो चवुद लोक मा क्याई जोवा न मले वचनामृत मा महराजेम कहे आवा साधू ब्रह्मान मा क्याई न थी सब जन कहत भये हे तेहा बद्धा लोको एक सर्खी वातो करवा लाग्या सुन हरी के धाम बीन मुक्त न एहा आ भगवानना धामना मुक्त सिवाई विजा कोईनू काम न थी आवा मुक्त आपने या दर्रोद दर्शना पेछे जो कथामा चालू प्रसंग हतो आखी दुनियानू संसोधन छे भूख मराथी जितला मानसो न थी मरताने एना करता वधारे वधू पड़तू खावाती मानसो मरी रया छे शिक्षा पत्रीमा माहराजी आगना करी सर्वेंद्र यानी जेयानी रसनातू विशेशत ह भगवाननो भक्त जितेंद्रीय हो जो ये जेने इंद्रियोंने जिती छे इंद्रियोंने वस्मा करी छे, येवो भगवननो भकतज, भगवननी भक्ति करी सके जनी इंद्रियों गाफल छे, विशयमा लम्पट छे, येवो जिवु भगवननी भक्ति न करी सके ये तो मंदिर मा बेठो होई ने, सत्संग मा बेठो होई ने, तो पणिनु ध्यान मुर्तिमा न होई, भगवान मा न होई, जानिये छे आपणे में वाद करी हतिने, आख बे छे, काम एक छे, कान बे छे, काम एक छे, सांभळवानू, नाकना दर्वाजा बे छे, काम एक छे, सुंघवानू, इंद्रियो बे छे, एनू काम एक छे, पण आपणा अंग मा एक जीव एवी छे, इंद्री एक छे, औने काम बे छे स्वाद अने वाद स्वाद एटले चाखवू जमवू खावू एपण जीवती थाई अने वाद एटले बोलवू जगडवू लडवू आपड़ा अक्खा सरीना महत्वना सौथी मोस्ट इंपोर्टन बेखाता कोनी पासे छे कोनी पासे छे बोलो अने एटले तो भगवाने तमें जुओ कानने दर्वाजा आए पा बोलो आके ना तो क्यो दर्वाजा न थी ओपन छे शीवजीना मंदिर जेवू कान के तिया भई न थी नाकने महराजे कई आए पू दर्वाजा जेवू सटर जेवू कसू न थी कदाच भगवानने खबर चे कई कंदर जशे तो छिक खाई निकली जवानू छे आखने सटर आए पातमें जुओ भगवाने विचारिन त्या सटर मुक्या छे उप्योग कर जो आख गमेतिया जाए क्यवाई छेने आख कोईक उपर पड़े तोई प्रोब्लेम आख क्याक पड़े तोई तकलीफ औने कोईक आखमा पड़े तोई तकलीफ आख आवे तोई तकलीफ आख आववे तोई खबर ने आख आवे तोई तकलीफ औने आख जाई तोई तकलीफ आख कोईक उपर पड़े तोई तकलीफ औने कोईक आखमा पड़े तोई तकलीफ वचना मुर्त मां स्रिजी महराज येटले माटे कहिऊ भगवानना भगतोई इंद्रियो जित्वी एना माटे सव थी पहला नेत्र इंद्री औने स्रोत्र इंद्री ने जित्वी औने ए बेने जित्वा माटे जिहवा इंद्री ने पहला जित्वी शिक्षापत्री मागना करी जीबने जित्वी एकले सुन घणा जमवा बेशे ने चलो सास्त्र ने एक नानी वाद करी दिये स्वाद अने वाद बनने समझवा जेवा छे कया कया बेतत्व बोलो स्वाद स्वाद अने वाद खावामा पन ध्यान राखवानी जरूर छे वाद एटले बोलवा मापन ध्यान राखवानी जरूँँजे कोई के केवू सरस लक्योँजे पसु एटले दुखी छे पसु एटले दुखी छे बोलता नथी औने मानस एटले दुखी छे बोले छे केटलू बोलवू केवी रिते बोलवू औने क्या बोलवू औने क्या न बोलवू आतलू जो समझाई जाए ने क्या खाना कब खाना केसे खाना कितना खाना क्या खाना कब खाना पोणा बारे डीस भरिन बेहे पच्छे नू पेट के उठाई तर बुज्य उना खाना केसे खाना मानसी पुजा करी भगवनने संभारी एक आसने बेसी घणा तो एक आत्मा फोन होई एक आत्मा कोफी नो गलास होई बरबर अने आटा मारता मारता वोकिंग टोकिंग इटिंग ड्रिंकिंग चारे चार एक साथे चालतु होई तम्यावा दर्शंत अमेरिकामा रोज करता आसो इपुता नी जातने एम मानतो होई के हुँ बदाने बतावँ चुका आम वेरी बीजी पणि पोतानी जातने बीजी नई मुर्ख प्रदर्शित करे चेक जुओ रोज आपणे जोईये ची आपणा सास्त्रोई केऊ सरस्कहिऊ स्वादने वादमा चार वस्तुनु ध्यान राखो हितम, मितम, प्रियम, स्निक धम खावानू छे के बोलुवानू छे जिहवा इंद्री एक छे, काम एना बे छे, यहाँ चार वस्तुनु ध्यान राखवानू छे हितम, बदा बोलो जोर थी, हितम, घणाना नामो हितेश जो अपणा डोक्टर सहिवय वाद त्यारे छे पणा हित सब्द के ना कया आर्थमा छे न ए जो समझाई जे न तो काम थे जाए संस्कुरूत नो समझवा जे ओ सब्द छे बोलो बदा हितम, मितम, प्रियम, स्निक धम आद चार वस्तु जमवा मा पण जरूरी छे, बोलवा मा पण जरूरी छे हितम एटले हित कारी जमवू जोईये औने बोलवू जोईये सुन लागे छे हित कारी एटले पथ्य, पथ्य एटले सरीरनी प्रकुरूतिने सानू कोड डाइबेटिस होई औने रोज लाड़वा खाई तो सुन थाई बोलो दो खरा सिख्षक वर्तमान काल भविष्चय काल छोकरावने सिख्वाडता आशे वाक्के चेंज करो एमा शिख्षक वाक्के लख्यू छोक्राने जवाब आप्पानो वाक्या लखे जवाब आप्पानो एमा एक नवु वाक्या लख्यू के हुँ तमा को खाओ छू छोक्राओ आ वाक्येनू भविष्यकाड करवानुची चालो कोण करशे स्री जी उबो थेयो साहिब हुँ करू हाँ साहिब तमने कैंसर थसे आनो भविष्यकाड तो आज होई सके ने सुरेश भई तमा को खाई एनो भविष्यकाड सों होई सके जुबिन भगत हितम बोलुवामा अने खावामा बोलुवामा पण हितम जरूरी जहां हितकारी बोलो कोईकनू सारू था येवु बोलो जोरा वर्शीं बापु सीवुजीना मन्दिरय चडि गया गामनी बार जता हता नाम एकला हता एटले थुग चालो सीवुजीना मन्दीरádा मन्दिर खुलू अंद से एकला हता हता अने जोर चडि गयूँ आमस DO जोरावर्शी। जोरावे गई वो उने लोटो पानी नो भरे ल लुखेल मंत्र में रा खबरनी कया वेदना मंत्र जोर भोईला, इलठी हर्य। पना क्या मंत्र बोलुआ ला गया, ये मां कानो कुम्भार्ड ना थी निकळला इ मंदिर मा आय वो कानो मंदिर मा विन फट देन जवा जाये त्या बापु इभूंप ए काना केम आयो तो सुकाम छे बापु कहीं नी बोल बोल अरे बापु मारे येवू हो तुने मारो गधेडो खोवाई गयो छे गोतवा निकलेलो आ अववाज सांबली नू अंदर आयो लो अने बापु नो मगजे बापु न केवाई आउ शुम बोलो शुम बोलो बापु कहीं नी तमे गाता था नी तमे मने येवू लागे येवू कमारो गधेडो बोले चेक सुम अने बापु ने खत्री थे गए उबात यान एक जापट मारे न काननो पड़दो तोड नाय खेओ आउ केवाई बापु ने? कदाच हाचु होई तो है केवाई? हितम आपडू अथ्वा बिजानो हीत थाई येवू बोलू जोई येवू खावू जोई नंबर बे मितम केवू? थोड़ू जोरती बोलो मितम एटले मापे तमने भज्या भावे छे तमने भज्या हदे छे तमने भज्या पची जाई चे गमे एतला खाव तोई पन तोई पसी भज्या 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 एतला बदा खाव क्या मोड़मा आंगली नाखे तो सीधु भज्यू बार निकली जाए, घणा तो एटला बदा भज्या दबावे, खवर जन तमने, पजी पाणी क्या पिवानू, मापे सारू, घर माँ चार जना आता, पप्पा, ममी, दिक्रो, दिक्री, दिक्री ने परणावी, और मैनाओ पछी घणा समय पछी दि सासु माने एकलो बदो हरक थेयो, जमाइरा जायवा, जमाइरा जायवा, जमाइरा जायवा, कोणी-कोणी रोटली गणिन, चार जना, एमाएक पाछ जना नी, 5-5 फुलका एड़े 25 रोटली करी, गणिन हाँ, और साथी पेला, पाटला उपर, जमाइरा जना बेसाईरा, के जमाई राज आपड़ा मेमान केवाई आम पोरह चड़ी गयो तो हाँ ओसमान ओसमा पिरसवा लागया अभी खुदादा परना जमाई राज हता के जम राज हता इक खबर ने पाँच पुरी थई, दस पुरी थई, बार पुरी थई शासुबाने परस्यों वडवा मेळो 20 पती गई रोटली एटले शासुबाने तो रोटली बद्दा अखा घरनी रोटली एकला जमाई राज जमी गया एटले शासुबाने टकोर करी आम सीधू तो केवाई नी कहीं जुना समय माँ जमाई नो बहुं मोटो वठ पड़तो, अवे बदु अवे तो यह बदु जमाई यह जतोर रयो शासुबाने टकोर करी नी जमाई राजमारा डोक्तर चीनुह उखेता ता कि जमता जमता वच्ये पाणी पिवो जमाई राज के हाँ मने मारा डोक्तर रे पन किदू चे एटले वच्चे थाएं एटले पाणी पीवा नोच्छू सासू माने खबर पड़ी गए लोट बांधी दो हवे आ जमाई राज न थी आतो जम्रा जायवा लागे तको के हितकारी खावू और पाचू केवू खावू? बोलो, मितम मापे खावू और मापे बोलू बन्य माँ वस्तू समझवानीची तादा केवू शरस्चास्त्र मा लख्यू एकत जीभ, कामेना बे ध्यान राखवानूची चार वस्तूनू हितम, मितम, प्रियम, स्निकधम बोलूवामा पण मापे अवे आबो विचार वाजेवू जे घणा एतलू बदू बोले ने खबर छेन तमने एमा ओफनी स्विचर न थी एतलू बदू बोली नाकता हो है नवे इने दाखला क्या तमने जाजा आप्पा बोलो केटला दाखला आप्पा, बराबर एक भाइने मेरेज माँ जवानी ओसे ने नवा कपडार आने बदू चेंज करवा मा तयारी करवा मा पांचantal मिट मोडू थो ने पछी घरवाडा जी उकलया उकलया उकड़ा एवु बोला एवु बोला एमा रस्तामा पंग्चर थे हो गाडी मा अव्या जायला रे एटले बिजा सामेथी कोई मेमा कोई गाडी वाड़ा जता हासे एने जोयू एटले मित्र हासे उलखी गया उभार एया के भाई तमने कई मदद करू ते के एक काम करो शूँ आ टायरतों बदलिये सामनी जोड़े पंदर मीट वाद करो न तो मारू काम जल्दी पते है मापे बोलो प्रियम जम्वा मा रुचिकर होये जम्वू स्वाद माटे जम्वानू न थी स्वास्थ्य माटे जम्वानू जे समझो छन तमें क्यों सरस लख्यो रुचिकर होऊ जोई मधूर होऊ जोई प्रिय होऊ जोई अने बोलुवा मा पन क्यों होऊ जोई है तमें बोलो बे दिवस पेला संतो नी सभामा गुरुजी ए केटली सरस वात करी संतो बधा आता संतो ए एवी क्रिया करवी जोए दर्यक क्रिया बेसवानू उठवानू चालवानू बोलवानू आपड़े कोईने वडियने कोईने खिजाईयने तो पने गमवू जोए आपड़ू वडवू पन गमवू जोए ये वी आपड़ी क्रिया थाईने त्यारे समझवू कि आपड़ी क्रिया मां माहराज लेठा चे बोलो गणा तो बोलता होए के भस्ता होए खबर नथी पड़ती यहम आपड़ा इंडियन मातो खास इलोको वातो करता हैं तो बाजुमाती को मानसा आवे कि छूटा पड़वा जई है पची खबर पड़़ ओ आतो खाली भेगा थेन वातो करें जई प्रियम सोहू जई है बोलुवामा औने खावामा चोथी वस्तुचे स्निक धम खावामा हाव कोरू खावा थी गड़ामा औने पेटमा गणी बदी तकलीप गणा रोग थाई जे विग्नान पन कहे छे सास्त्र पन कहे छे गोपडांद स्वामी कईू कि जेतली भूख होई जेतली भूख होई एमा केटला टका निरगुण स्वामी पचास टका अन्नती भरवा 25 टका पाणी भरू जेतली भूख होई अनू अने 25 टका हवा अवर्जवर रह एटला माटे खाली राखू पे आवी रिते भोजन करवामा आवे गोपडांद स्वामी ये मंत्र आएपो तो क्यारे रोग न छाई अने आपणे जम्वा बेशी तेर कयो मंत्र राखिये छिए जाने के वे आखी जिंगी मा आपने फरिवार जम्मानू मलवानू नथी एम मानीने जमी लो अथी लागते हो केवी सरस आवात आवी तमें जुओ संतोने रसमा स्वाद नहतो भगवानना धामना मुक्त सिवाई बिजो कोयाव न करी सके सब्द तो जुओ गामना मानसोने केटलो भाव थयो रसकु निरसकरी के खाना याकु मिले जरूर भगवाना रसकु निरसकरी के खाना याकु मिले जरूर भगवाना याकु मिले जरूर भगवाना भगवान मिले बिन स्वादन जावे स्वाद हित जन जत न करावे आखु जगत जीव माते जाने जीवे छन येव लागे छे खावा माते ज मानसो जन्म्या होई ने येव आपनने देखाई अधी देखातू तमे गम्मे त्या निकलो केटला स्टोरो खुली रहाज खावा पिवाना अनि आटला खुले चे तो ये होजी ओछा पड़े छे चटाका मारे छे हैं चटाका आटला रोगवधीर या छे तेम चेता मानसो होजी भोग माथी पाछा न थी वड़ता स्वाद हीत जन जत्न करावे जीव प्राणी मात्र जीव माटे जीवर या चे आओ लागे छे आज़ीबना स्वादने छ़डव उई तो बोव अखरु छे भगवान जेने मलेआ होई भगवान नी मुर्तीमा जेनू मन परवाई गयो होई ए जीबना स्वादने छोड़ी सक अने आ संतो आवासरस मिष्टान मले जेने नथी मलतु अने स्वादमा नथी खेचाता ए जुदी वाद छे पन भोग मलिया पछी पन भोगमा जेनी वृत्ती जती नथी ने ये भगवान जेवो जानवो भोगनी वच्चे रया पछी पन भोगमा जेनू मन लल्चातू नथी ने ये भगवान नी कृपा होई तोज थाई सके के वुशरस रसको निरस करीके खाना यांको मिले जरूर भगवाना रसने निरस करीने चेतन्य महाप्रभू डिक्सालेवा माटे आवे सहज वैराग्य हतो पुर्व जन्मना मोटा मुक्त हता येमना सद्गूरे परिक्षा करी बेटा तु जीब खोल, मोटू खोल यू, जीब बहार काडी, जीब उपर एक साकर्नी गांगडी मुक्य चेतन्य महाप्रभू, एने कहिऊ, तु थोडि वार जीब आविरिते राख, मुकेली साकर्नी गांगडी घणो समय थयो छता ओगली ज नही, एना गुरु ये माथे हाथ मुक्यो, बेटा ते जीहुवा इंद्रीने जित्यली छे, रसास्वात्थी तु पर छे, मारा तने आ सिर्वात्थ छे, जातने दिक्सा आपीस, और आखी दुनिया मातु भगवाननु नाम, एनो जहे घोस करावीस, और आपने जानिये छे, चेतन्य महाप्रभूद्वारा केतलु मुटु काम थेयो, तालियो थी वधाविये। सवथी पेली परिक्सा केवी करी, निस्कुलांद स्वामी येमना दिक्रा हाता, खबर चेन तमने, स्वामी साधू थेया, त्यारे स्वामीना बे दिक्राव हाता, घरे मुकिन स्वामी साधू थेयला, स्वामी साधू बनी गया, पची येमना दिक्रा, दर्शन करवा जी महराद ना आईवार। जी महराद ना आईवार। जगत नी खरी गई। महराद पास आईवा। महराद ने कहे। महराद मारे साधू थवुझे। महराद क्यामने सुपोचे बाजुम बापुजिन पुची आई। महराद के। त्याँ पुचिलो, तम्हें बदा सारा भग्तो छो। समझन बँट सारी छे। पड़ तम्हें नक्की करो, संकल्प करो अत्यारे बद्धारी बग्तने वीच्छा छे कि स्वामी अमारे तिया संतो बद्धारे अमारा गाम्मा संतो आवे अमारे तिया संतो अठवाड़ी रोकाई पन चार संतो क्या पोच्छे तमारे संकल्प करवो पड़ से के वो संकल्प स्रीजी मारे जे पत्रो लख्या आता बे दिक्रा होई तो एक साधू थवा मुखलो और चार होई तो बे साधू थवा मुखलो पितानी बहु मोटी जवाबदारी छे माताने पिता दिक्राने भगवानना मार्गे जो वाले ने तो आ समाजनु केटलू मोटू कल्यान थाई थोड़ू कठण काम छे पण समझू माता पिता आरस्तो ले जे नाना दिक्राव होई आजी आपने आनंद थाई आपना न्याल करण भगत केटला ये बुद्धी साली तमे तो जोहो छो बराब आपनो आख्वू मंदीर छेने एमा मुट्टा मुट्टी सेवाई मनी छे त्यार ध्यान स्वाई ने पूछो स्वामी थाकी जाई छे भगत ने पूछो भगत थाकी जाई छे भगत ध्यान स्वामी आ बद्धू छेने जेतलू देखाये चेन इए भगत एकला चार वरस्ती करे चे एक दिवस्वार के सान चुक्या वगर तालियो थी वदाओ हां पणि नानाहताने पांच वरसना त्यार थेमना माताने पिता बनने एकक जवाद करता कि बेटा तारो जन्म भगवान माटे थयो जे गुरुजी माटे थयो जे तारे महराधिनी गुरुजी नी सेवा करवानी छे अमारी सेवा नहीं आ संस्कार आ सब्द कानमा नाखेला दिक रो नवयुवान थाए पूर्ण समझू थाई पोतानी समजण थी इने वैराज्य प्रक्टे संसार नो त्याक करी निर्णे करे ये माथी चे न्यालकरन भगत जिवा तयार था ये माथी थाए नामले खावान थाए येवा माथी ना थाए इटले स्वामी एक कईउ माहराज मने साधु बनावो माहराज के सारु साधु पच्छी बनाव सु एटली वार मां जिवुब आयवा महराजने विनन्ती करी महराज जम्मानों समय थयो छे महराजे कई उक आ मुमुक्सुने पेला जम्मडों आमे पछी जमिशु जाओ लई जाओ एटले मुकल्या जिवुब आयमने एक उसरी मां बेसार्या थाली मा पिरिश्यु पिरिश्य ने आयवा जमि लिदू एले जिवुबाय महराज ने एक वाद करी महराज एक वाद करू आ सिहना तो करेखर सिहनो होय केम जिवुबा आउ क्यों छो महराज में बों मोटी पडिक्सा लिदी थाली मा जम्वा माटे त्रण रोटला मुख्या केटला रोटला? थाली मा जम्वा माटे त्रण रोटला ए जम्मानामा साराम सारोजे रोटलो गणाई गवनो रोटलो एटले पड़ भाखरी कईए गवनो रोटलो उपर राख्यों साराम सारू भोजन पचि येनी निचे बाजरानो रोटलो मिडियम गणैं येनी निचे जुवारनो रोटलो त्रान रोटला में थालिमा मुक्या हता थोड़ु स्याकने दोधुमुकी होतु आ केवा मुमुक्सु वहराग्य मुरुती निशकोलांद स्वामी एना पुत्र, पन स्वामीने चड़ त्रण रोटल आहता उपर नड्या, वच्चे नो नड्या, निच्चे नो रोटलो खाय औने चडू करी अमारी कोई सामे जोयावगर उभा थाई गया महराज आने दिक्सा आपी दो आतो सिहना सिह था ये वाच्याँ महराज दिक्सा आपी, गोविंदानंद स्वमी नाम पैड़ू, सु नाम पैड़ू? अपन परिक्सा कोणे करी? थोड़ू जोर्थी बोलो, औने शेमा परिक्सा करी? रोटला उपर थी, औने आजे तो लाडवा खावा मलें पची संत महेत थाई, औने पची साधू थाई, साधू थया गोविंदानंद स्वमी नाम पैड़ू, सारंगपूर माहनमांजी महराज नी प्रतिष्ठा करी? अनमांजी महराज नी प्रतिष्ठा नी आर्ती उतार विहती, कोपालानंद स्वमी संतो नी सभाम नजर करी, पाछल नाना साधू बेठेला, गोविंदानंद स् त्यजस्वी व्रत्वान अमने संत देखातो नथी अनुमांजी महराजनी प्रतिष्ठानी आरती गोविंद स्वामी पासे करावी तालियो थी वधाव आवा गोविंद अनंस्वान। अवा पिवा माटे क्रोध थतो होई आवो तो बहुत थतो होशे मने हमाचार मलेची क्यारे क्यारे नथी मलता है अमने पड़ा कथामा वात आवी एटले टकोर करू आपने भगवानना भगत छी ए रस्ते थी आपने पाछावलिये केवी अधभूत वात छे गामना लोकोने भ पिरस्वा फरतारिया आत पग धोईने आसनु परावीने बेठा पिरस्वा मा महाराजने खूब स्रमत अयो हतो महाराज घणा थाक्या हता पोडवा माटे पढ़ारिया भगत आव्या महाराजि कईू सारु सारु पग दाब्बूचे दबावा तमे महाराजना चरण लगावी दिदू गंगारा मल छेने अखाड़ो चलावता ता इन्हों नाम जो तु मल अखाड़ो चलावे यह ने थेवक आजे महराद ने जोही लिए श्रीहरी यह कहिऊ तमारामा काई बल नथी तमे जोर कई करता नथी थोड़ू दबाव बराबर अमने कलतर वधारे चे आम कहिऊ त्यारे गणा बलवान एवा बिजा चार मल उठी ने जोर जोर ती दबावा लागया आ बेतो हता बिजा केट लाग महिरा है चार ते मल लो घणू बल करिने श्रीहरी ना पगने दबावा लागया दबावता दबावता एटलू बुदू जोर करियू वज्जर समान श्रीहरीनू सरीर यहमा रंच मात्र फेरन पड़ो एक कथा तो एवी छे एटलू बुदू जोर करियू के खातला नी पेली पाट तीने ए खातला नी पाट तुटी गई कड़ड़ा वा जायेवो त्या सुधी जोर करियू बोलो तेमने आटलू बुदू बल करियू दाब्यू हतु के तेमनी जग्याए जो कोई मनुस्य होई तो तेनु सरीर तो भांगेने तुटी जाये आटलू जोर करियू छता कसू थयू नहीं आम भगवान स्रीहरी नू एस्वर्य जोयू अने त्यारे मल बोले हरी से कर जोरी मल बोले हरी से कर जोरी तुम भगवान नीश्चे सो भयेरी दावे में हम परखही लीने भगवान तुम हम नीश्चे कीने भगवान तुम हम नीश्चे कीने भगवान तुम हम नीश्चे कीने पेला बदा मलो हाथ जोड़ी ने कहवाला गया अरे महराज सरीर ने दावी ने जारे ते बदा मल थाकी गया त्यारे श्रीर ये कहिऊ तमे राखो तमे तो बहुँ जोर करियो अमारा सरीर नो बधू दुखाओ मटी गयो छे त्यारे मलो ये बे हाथ जोड़ी ने श्रीर ने कहिऊ तमे नक्की भगवान छो केम जे आपनू सरीर दबावी ने अमे परिक्सा करीली धी अमे तमारी परिक्सा करी श्रीजी महराज एक एटली परिक्सा आपी छे ने तो गणी न सकाई हाँ एटली परिक्सा अने बधा राजाओ ये तो ये रिते परिक्सा करे भरवाड ये तो ये रिते परिक्सा करे श्रीजी महराज निकले आछे अने रस्तमा प्रसंग निकलेओ के महराज दादाना दर्बार मा गाई ओछी पड़े छे अहां बाजुमा गाम छे त्यांक भरवाडनी जोकमा बहुँ सारी गाईों होई छे तो आपड़े लेवी छे महराद के चालो त्यां गया भरवाडने बोलावियो अने किदू के अमारा भगवान स्वामी नाराणी छे गलिडामा रहिये छे दादाना दर्बार मा छे दर्बार गढ़ मा टेक सारी गाई जोए छे गोती आपो पड़े मानस एने कईू के जुओ आ बद्दी मारी गायों छे तमारे जेलेवी होई लईलो कोई पण गाई तमे पसंद कर सो तो पचास रूपया अने हुँ पसंद करिना आपो तो सो रूपया माहराज के आम अवडू काम बोलो छो जंदरली के वो होई तमे कोई पण वस्तु लेवा जाओ तो दुकान दारेम के क्या केरी छे हुँ आपो तो अडधी किम्मत अने तमे जो शिलेक कर सो च आपो तो इस तमने खबर न पड़े कि अम्मे जानिये बिजा कोई न खबर पड़े महराज तो अंतर्यामी हता महराज के जो अमारे तो अडधी किम्मत आपी छे अमे खोटा पईसा जाजा नहीं आपी तो लईलो तमारी मेले आ बदी गायो उभी इतो पेलो लाकडी होई महराज जोकनी वच्चे गया बरो बर वच्चे एक लामबा कान वाली गाय एनो कान जायलो महराज के अमारे आ गाय लेवी छे औन या भरवाड नी चार आँख थे गया जोर्ती बोईलो गम्मे तेम होई पन तमे भरवाड लागो छो शो बोईलो पेला बधा दरबारो संतो अर्श्वा लागिया अल्या तो आम केम के छे एके अमारी नातनो होई ने येने जा गाय नी खबर पड़े बाकी विजो कोई ओलखी न सके आतो भरवाड पाका बधा के आ भरवाड नती आतो भगवान छे तकी तमे जी मानो अती पण इव छे पाका बोलो आई परिक्साली थी ता मल्लो हता स्रीजी मारे धमड कामा हता धमड कामा राइधन जी एतला बदा बढ़िया हता छो नाडियर ले आखा बे आतमा राके मुठी मा बे बगलमा दबावे बे साथल वच्चे मुखे और एक साथे चे ने बदाम तालियो पड़ें जही बोलें तो आम भुक्का कर नागे एक साथे छो नालियर नो कचड गान काडी नागे आतमा होई बगलमा होई निसाथल वच्चे होई आतली ताका ते नाम हती एमा स्रीजी मारज आवेलान माहराज सभामा वात करी भगवान स्री कृष्ण और भागवत निवधी वातो चाले बाल प्रभु हता पुत्ना ना प्रान लिधा अग्यार वरसना थया कंसने मार्यो भगवान तो भगवान छे दिव्य एस्वरिय छे राइदर्ण जी हस्वाला गया महराज के बापु केम हसो चो अरे महराज 11 वरसना छोकरू और दस हजार हाथीनू जेमा बल हतू केटलू बल दस हजार हाथीनू बल जेमा हतू येवा मोटा कंसने चारनूर ने ये बदाने मारी सके थोड़ू मा पेराको थोड़ू महराज में थयू का वे आत बापु ने आम समझाओ अगुरू छे थोडू और बल दस होई ने बल दस होई दस होई येने बलनी बाद समझाओ और ये कल थी नो हमजे पची येने तों बलधी झ altern Curt Archives ये ॥ождि भार्य दस्रां का फुली फ privacy July southern zach develops कसाब्दिवान होईने ने येने अमारू आ कांडू, ये पकड़ो, आमें छोड़ाई देशू, राइधन जी के, अरे महराज, हुँ जाटको महरीश ने, तमारू कोमल सरी तुटी जो से, ये ना करता महराज तमे छे ने, महरू कांडू पकड़ो, महराज के नहीं, आपने महरूत पकड़ो तमें, बढ़ी आ महराजी, एक जटको मैरो ने, छोड़ी नाक्यो, राइधन जी के, महराज आतो में डिलू पकड़ो तुने, ये टले छूटी गयो, फरिवार करिये, हवे तो राइधन जी बराबर, अमबल मा वी गया, हवे ने थियो, के हवे आई या डिलू डिलू नहीं चाले, तेके, मह महराज तो बहुत, मल खुष्टी करता नहीं, महराज नू तो शरीर पाण, कूनू होतु, कोमड होतु, नानू होतु, अने मल जी होई, दरुज अख़डा मा जता होई, ये ना तो मसल्स केवा होई, ये कई जिम्मात यार थेला मसल्स नो ता, हाँ, खाली देख़ाडवा म पकड़ेलू, राइधनजी एवु पकड़ेलू, महराज एक जटको मायरो ने, एक जटको मायरो ने, राइधनजी ने सिद्धा बगलमालें दबायवा ने, त्यान त्या प्राणू उड़ी गया, जमिन पर डढ़ी पड़ा, आ कार मची गयो, बदा रडवा लागया, महरा आज महारामा येम हतु, बढ़नो अभिमान मने बव हतु, पन आजे तमे मारू बढ़नो अभिमान दूर करियू, और साथे साथे तमे बगवान छो आ निश्चे मारा रदे मा करावी दिध, आ निश्चे करावी दिध, लो. वड़ताल महाता गोमती जिना किनारे महारत बेठाता रमुज करताता जोबन पगीन बदा सुन्दर पगीन तको पगीन बदा ये बदा भगतो बेठेला महाराच के जोबन भाय आपड़ेक आजे रमत करवी छे सुँ आसामे जाडचे नाम बानू त्याक नालियर बांदो जोबन पगी हस्ता हस्ता के वाला गया आरे महाराच अमे तो आख मंद करी उड़ता पंखिन पाड़ी देए तम या नालियर नी क्या वाद करो आतो आउड़ू मोटू बिजान हो पो बिजान महाराच के नी तमारो वारो पेलो के नू अभी मानू तो यहमने तिरकाम ठानू दादा जोबन पगी ने यहम के हमना एक कज गाये पूरू एक वार बे वार त्रण वार कसू थयू ने बिजायवा त्रिजायवा जेतला आता ने यह पगी बद्धा फेल सभामा बेठा ता कौन गड़ाली ना आमबासेट महाराच के आमबासेट तमे आओ ने आमबासेट के महाराच तिरकाम ठू के यहम पकड़ा नीज मन नथी आवडे नहीं आख बंद करिन तिरकाम ठू जवा दिधू खबर नी क्या जसेन क्या अडशे पन सनननन तिरक गयू अने पेला नालियर ने विंधी नाखियू नालियर धब दन नीचे पड़ियू महाराच ना नामनो जही घोस थे गयो बदा जही जे कार करवा लागया आमबासेट नो जही घोस थवा लागयो आमबासेटे महाराच ने आज जोड़िन कहीू महाराच आ मारू काम ठे जोबन पगिये पन महाराच ने आज जोड़िकिदू महाराच आ अमारू काम ने आ आभिमानी मानस सामे तकरार करवी शास्त्र ना पाडे छे . कोईने बळनु, कोईने बुद्धिनु, कोईने रूपनु, कोईने पईसानु, कोईने धननु, कोईने गुणुनु एटला बधा प्रकरना आभिमान छे, वातर ना पूछू । और ये तो ठीक अवे तो मुर्खामीनो अभीमान नवू चालू थियो चुछ। कई अभीमान? बोलो. येवा अभीमानी मानसो होई चे या प्रुथ्वियुपर. भगवान स्रीहरिये मल्लो आविरीते पगदबावाईवा, पोताना सरीरमा जेटली ताकातती बधी लगावी, पन भगवानने कई पन थयू नई, मल्ल नारदेमा भाव थयो, बोल्या हमारी विद्या कर हमही जाने, और बात कर हमन माने. महराज, अमे तो मल चिए, अमारी बुद्धी बढ़ नी छे, बळनी बुद्धी द्वाराज, अमे तमने भगवान तरीके ओलखी सक्केे, सास्त्रनी वाध्थी अमने भगवान ओलखाई? अमें अमारी विद्या एकरी ने जानियू बिजीवात एकरी नमें नमानिये ये महराज मारों मोक्स थाई एतला माटे तमें आपनू सरीर दबावडावियो हतु अवे अमने खबर पड़ी छे मल्लोंने जरे पाको निश्चे ही थाई गयो त्यारे स्रीहरी ये तिमने वर्तम अहिया एतले क्या तो जहां द्राक्षना विशाल मंडप हता पची सरीर कोरू करिने दोत्यू पहरू श्रीहरी नू ललाट चंद्रना तेज जेवू चमकतो हतु श्रीहरी ये खेस ओढ़ीली तो ललाट मा केसर युक्त चंदन नू तिलक करियू जर्यानी पाग स्रीहरी य उपर मोतिना बाजु बंध पहरिया आता आजे आपणा पीवडा महराज्यो माथानी पाग महराज्यो जो चेने जामपाडी दैवी चे किने आजे ताली योथी वधा हो महराजना संगार थड़ु मनमायम थतु होतुक स्रीजी स्वामी इंडिया जहिरया छे आपणा मंदीर मा गणू बदू सुनू लागे गणू बदू तमें जानो चोने महराजना संगार होई कथावारता होई धूनकिर्तन होई पुझ्यपाद गुरुजी नी कुरुपा अने आपणा संतो नो दाखडो ध्यान स्वामी महराजने केवासर संगार यमने पन ताली योथी वधाओ केटला प्रेम्थी महराजनी सेवा करे छे बाकी यमनो तो विशेज नो तो यमने तो क्यारे आवी सेवा करे लिज नहीं अने अच्चानक आवी पड़ी अने आटला बदा सफल थया खूब ताली योथी वधाविये आ महराजनी आपेली सक्तिने बुद्धी छे महराजनी आपेलो आमबासेट जेवूचे के वूचे बाकी आ अमेरिकन मैंड माओ ड्रेस आवे खरो आवे दादा यमा तो पछे आव ड्रेस ना आवे यमने तो वे काठ्यावडी साफोय बनता आवडी गयो चे भगवान श्रीहरी बनने भुजा उपर मूतिना बाजुबंध पहरी लिधा हाता चाती उपर मूतिना हार पहरी हाता प्रिवडा महराद ने जो आजे चाती उपर केवा मूति लटके जेने मूतिना तोरा पागमा धारन करिया हाता पागमा सिरपेच बांधियो हतो तेना उपर मूतिनी कलगी धारन करी हती चरणो मा सोनेरी चाखडियो पहरी हत रम्जम रम्जम ध्वनी करता स्रीहरी संतोनी सभावच्याविया खुबज प्रसन्न मुद्रामा स्रीहरी रत्न जडित शियासन उपराविने बेठा धर्म मुर्ती, धर्मप्रदाता, धर्मकुमारनी जय हो, आउ बोलीने, बनने चोपदारो, कनक छडी लईने, छडी पुकारता हता विरिद प्रकारना वाजिन्तो उमंग थि वगाडि रहिया हता, तेनो ध्वनी अत्यंत थतो हतो, औने बिजा बधा लोको जय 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 बोलता हता आविरिते भगवान श्रीहरी भूजनगरमा बिराजमान छे भगवान श्रीहरी ए संतोना निस्वादी वर्तमान द्वारा गामना लोकोने सत्संग करावियो साधूनी क्रिया जोई गामना लोकोने गुणावियो सत्संग स्विकारियो कंठी धारन करी सरनागती स्विकारी मल्लोने पोतानु एस्वरिय बतावी भगवान स्रीहरी ये यमने निश्चे करावी येने आस्रित बनाविया आवी दिते भगवान स्रीहरी भुज मा चरित्र करे छे इती स्री शहजानन स्वामी सिश्य शिद्धान्मोनी विर्चित श्रीहरी चरित्र अमृत सागरना सप्तम्पूरुमा स्रीहरी ठाळ जम्या शहुने जमालिया पची सभामावीने बेठा ए नामे अज्यारमो तरंग सम उपनी सदो ये उपदेश जयाय पो छे, उपनी सदो नो जे स्रेष्ठ मुर्धन्य भाग कहवाई, एमानो उपदेश छे, कयो मात्रु देवो भव, आ प्रुथवे उपर जीव प्राणी मात्र माटे प्रथम देव, प्रथम भगवान जो कोई होई, तो मा छे अनि बिजा द पिता छे, त्रिजा देव गुरु, गुरुनु स्थान त्रिजा नंबरु पर राख्यु जे, माताने पिता, एना माटे एक दिवस आपणी संस्कृतिमा नथी, पन तेम छता, आजनो मानस, कुत्रा पाली सके छे, बिलाडा पाली सके छे, रुद्ध माता पिताने साचवा होई ने नथी साचवी सकता, त्यारे आओ भगतो, आपणा लोयाधाम परिवार नी अंदर आओती काले जारे भाधर्ष डिया विरयो छे, पित्री वंदन करवानों दिवस छे, पुझ्यपात गुरु जिनु तो सुत्र छे, कि भगवान स्वामियान नी आगना छे, याव भगवान नो आशरित न थी, गुरु जी अनेक वार वाद करी छे, कि भगवान मले, येने मातापिता मले के न मले, सवाल छे, पन जेने मातापिता मल्या छेने, येने भगवान जरूर मलवाना आज, आमे खात्री आपिये छे, गुरु जी खात्री आपिज खबर छेने, मा पुझ्य गुरुजीना श्री मुखे आपने अनेक वार पुंडलिक भक्तनी कथा सांबली इचे खबर छेने। तो आजे आपना मंदीरमा पित्री वंदनानो नानो कारेक्रमा आपड़े लेवो छे साथे साथे बिजी जाहरात पनलेवी छे तो अत्यारे एक नानकलु किर्तन आजे खास फर्माइशावी छे क्या किर्तन स्वामी गाजो । एतने किर्टन गाई सभाने पूरी करेशो बोलो घनस्याम महराजनी